हेलो फ्रेंग्स आज का व्लोग जो है न वो एकदम लगी व्लोग है रोज हम बताते हैं घर की काम आज हम बताएंगे हमारे घर पे जो पोधे उगाए जाते हैं उसको मेंटें कैसे करते हैं और एक हाउस वाइफ है जो हर चीज की बचत करती है उसके पास टाइम नहीं होता है तो उसको गार्डनिंग बहुत ज़्यादा पसंद होती है तो मैंने सोजा चलो आज आपके लिए एक बहुत अच्छी सी टिप्स लेकर आती हूँ जो मैं फोलो करती हूँ मेरे सब चीजे फोलो की हुई होती है वही मैं आपको दिखाती रहती हूँ तो देखो जी हमारे पडोसी है ना जिनोंने एलोईरा का पोधा उगाया हुआ था तो बहुत ज़्यादा उग गया था तो उनको उन लोगोंने कच्रों में फैकने जा रहे थे मैंने सो बोला में करना है एक नाइट तक खोल पर पानी के अंदर मैंने बड़ी सारी बाल्टी ले ली है 15 लीटर की मेरे पोधे बहुत जादा है जैसे कि 30 गंबले है मेरे घर में तीसों गंबलों में मुझे ये पानी डालना है और फिर डाल देना है आपको एक बड़ा सारा गुड इसस दाला है भुषपक करता है आपके मश्विर देता है तो इस तरह से देखो एक नाइट हो चुकी है मैंने पानी पूरा अच्छे से हिला दिया है इस अच्छनी की मदग से सारा निकल देंगे और meditating अगल सकते हो और तब करने और में ने तिन गमलों में तो एक दिन पेले ही खुदाई कर दी थी क्योंकि मट्टी सुख गई थी और मैंने सोजा चलो खुदाई कर दी तो थोड़ो oxygen चला जाएगा अंदर खुदाई करने से क्या होता है का oxygen जाता है मूरों के अंदर तो उससे हमारे जो पोदे होते हैं बहुत हरी भर हो जाते हैं मैं हर एक महिने में यह सब करती रहती हूँ कि मेरे terrace पे बहुत सारे aloeira के पोदे उगा रखे मैंने और बहुत ज़्यादा मात्रा में है तो बस मैं ज़्यादा तर पोदों के अंदर यूज़ करती हूँ और इतनी अच्छी खुषबू आ रहे थी एकडम कडवास वाली जो खुषबू होती है वो अले अंदर खुषबू आ रहे थी कडवास वाले एकडम इसको आप अगर यूज़ करना चाहो ना next time और दूसरे दिन तो आप कर सकते हो पर इतना आपको नहीं मिलेगा इसके अंदर से जो आपको चिकास चाहिए वो पर फिर भी चलो एक बार के लिए तो चली जाएगा आप अगर करना चाहो तो कर सकते हो बाकी आप इसको कुछ दूसरे यूज़ में भी ले सकते हो दूसरे इस उसमें तो कुछ ले नहीं पाओगी इसको तो आपको फैकना ही पड़ेगा और इस तरह से मैंने सारा निकाल दिया और पूरा पानी बहुत अच्छा हो गया था और पोधे मेरे बहुत अच्छे हैपी होने वाले है क्योंकि मैं ये करती रहती हूँ मैंने शुशो सा चलो आज आपके लिए साथ सहरी कर लेती हूँ क्योंकि देखो घर के अभी धूप हमारे गुजरात में बहुत ज़्यादा धूप है पर मेरा एक चीज मेरी बहुत अच्छी है जैसे मेरी पूरा आगी की जो बॉर्डरी होना वहाँ पे 7 बजे से लेके 9 बजे तक की धूप आती है उसके बाद तो बिल्कुल धूप नहीं द्यूसरे दिनी आएगी धूप तो उसको कच्छी धूप होती है न सुबह की जो धूप वोधों के लिए बहुत फाइदेमंद होती है तो वह दूप बहुत अच्य मिल जाती है मेरे पोधों को, इसलिए मेरे पोधे बिल्कुल खराब नहीं होते हैं और प्रिश्मस पोड भी मैंने उगाया हुआ है, मली प्लांट भी है, बहुत सारे पोड़े मेरे, जो एक भी पोड़ा मेरा खराब नहीं तो धूब इतनी नहीं मिलती है, और जो वतार ना ठंडक के पोड़े, वही पोड़े मैंने उगा रखे है, तो बस इसलिए मैंने फ्लाव है, इसमें भी खुदाई कर लूँगी, जिस में मेरे से होदगा ना, उसमें मैं खुदाई कर लूँगी, मली प्लांट में तो होती नहीं है, तो उसमें तो मैं करी नहीं पाती हूँ, क्योंकि पूरा भर जाता है गमला, फिर मैं एक कांटे वाली स्पून से, छोटे- गमले होते हैं, उसमें एक स्पून की मदस से ही मैं कर लेती हूँ, और एक छोटी से में डिबी में भी मेरे कोई भी घमला मलब होता होँगी ना, तो बहुत ज्यादा ग्रोथ करता है, मतलब होता है जिसके, जिससे पता चलता है ना, कि इसमें ज्यादा पानी नहीं डालना है, तो ये देखो, स्नेक प्लांट की जाती है, इसमें भी आप एक हपते में पानी डालोगे ना, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मैं तो ज़्यादा पानी डालती हूँ, इसके अंदर ठंडियों में तो मैं 15-15-20-20 दिन तक पानी नहीं डालती हूँ, और बड़सात में तो जम गई दी मिटी, फिर भी मैंने मदस से सारे मैंने कर दिये, यहाँ पे भी मेरे सारे गमले है, इसमें भी विल्कुल जगर नहीं है, फिर भी मैंने तोड़ा सा ओक्सीजन लेवर अच्छा जाए अंदर मूड के अंदर, बस मेरा यही रेता है, तो आप लोग क्या करा सिर्फिये, आपके वहां धूप आती है, तो जो धूप के पोदे है, वो धूप में उगाये करू, और जो चाओ के पोदे है वो अई रखा गरो, तो आपके पोदे कभी भी खराब नहीं होंगे, जैसे देखो, यह सब चाओ के पोदे है, इसको बिल्कुल धूप नहीं चा पर अब उसको थोड़ी से धूप चाहिए ही चाहिए पर यह घर्मी का मौसा में इसलिए मेरी बॉन्डरी पर थोड़ी से धूप आ जाती है दो गंटे के लिए बाकी बिलकूल भी मेरे वहाँ पे धूप नहीं आती है इसलिए और मुझे कैक्टस बहुत-बहुत-बहुत पस सबसे फैवरेट मेरे कैक्टस है तो इसको मैंने जब से उगाया हुआ है नाई टेडा ही उगाया पता नहीं क्यों अब इसके सारे गांठे निकल चुकी है तो मैंने सोचा चलो अब इसको भी द्यूसरे में टांसफर करना पड़ेगा मुझे बस थोड़ा सा कोई अच्छा सा हिसाब से में रखा हुआ है म gent me drastic तो सारी चीज है मैं वास्तु की हिसाब से रखती हुआ है कोई चीज यहां वह रखेते हैं तो फिर वह धिक्कत हो जाती है घर के अंदर प्रॉब्लम हो जाती थो जो हमारी बॉंडरी पर से अच्छों इसको मैं क्षी खुड़ा ही कर लू बहुत अच्छा से दूप लेती हूं यहां गेट के पास खड़ी रहती हूं आखे बंद कर देती हूं धूप ले लेती हूं दवाई करन खाने विटामिन्स की गोलिये खाने उससत बैटर है कि आप अच्छी सी धूप लेलो आपकी सरीर को सेक लीजिए तो बस मैं वही करती ह और मेरे अपराजीता का जो पोदा है उसमें बहुत अच्छा से एक फ्लावर हुआ है फूल बहुत अच्छा आ गया है तो यहां पर देखो कच्ची कच्ची सी धूप है अभी सुबह सुबह का टाइम में अभी कितनी बज़री है सांत बीस हो रही होगी ज्यादा टाइम इसी तरह मुझे गार्डनिंग में दिन में चार से पांच बार आती होना तभी मुझे अच्छा लगता है यह सारे भी बहुत हेल्दी हो रहे है और एकदम धूप में मतलब इनको ऑक्सीजन भी अच्छा मिल जाता है विटामेंस भी मुल जाता है ऐसा नहीं हमें हमें ही च दिख लीजिए यह मेरा अलोविरा का पानी है और इस तरह से मैं सारे में डाल दूँगी अच्छा से डालूँगी बस इतना आपको ध्यान रखना है कि आपको गंबले में से नीचे नहीं निकलना चाहिए पानी बाकि आपका पानी सारा वेस्ट हो जाएगा निकल जाएग इसे में क्या करते हूँ एक खबते में एक बार सारे को निला देती हूँ जो मुझे लगता है कि आज इसको निलाना है आज इसको निलाना इसी तरह से मेरी गार्डनिंग बहुत अच्छी रहती है और मेरा गार्डन मुझे बहुत ज़्यादा प्रसंद है क्योंकि मेरे घर पुरा वासतु के हिसाब से घर बना हुआ है, और में हर एक चीज वासतु के हिसाब से रखते। पहला सर्छ करती हूँ कि कि यह चीज को हम नहीं और एक चीज भी हम यहां वहार रख देंगे तो घर में पैसो की, और जहकड़ी की भी बहुत दिक्कत हो जाती है पर चलो मगण ही महरबान ही है यह सब तो हमारे घर में नहीं होता है इसी तरह समें सारे पोदों में पानी पिला दूंगी तो आप भी ते को जब भी गार्डनिंग करते हो न तो थोड़ा बहुत एक दूसरे को देख लीजिए तो अब आपक दुनी से धख देती हूं तो उसको क्या है यह ठंडक मिलती है अब धी तो मेरी मली प्लांट बहुत ज़ाधा बहुत ज्यादा अच्छी यह हो गई हर जग्य से पते निकल रहे है हर जग्य निकल बहुत अच्छी हैपी हो चुकी है इस तरह से मैं सारे पानी डाल दिया है म कमेंट करके ज़रूर बताए, जिसने सब्सक्राइब नहीं, क्या वो सब्सक्राइब ज़रूर कर दो, बैल आइकन को प्रेश कर दो, ता कि मेरी प्यारी प्यारी सी वीडियो आप इंजॉय कर पाओ, देख लिजीए, यहाँ पर सारे पोदो को मेंने पाने पीला दिये, उपर कि सभी सारे पोदो को मेरे पाने पिला उपर भी बहुत सारे गंबले लटक रहे मेरे तो उनको भी बहुत ध्यान रखना पड़ता है मुझे आज के लिए इतना ही मिलती हूँ